Hello friends, meditation यानि ध्यान इसको लेके काफे myths हैं कुछ लोग हमाना है कि meditation कुछ शांस जगे पे किया जाना चाहिए या उसके लिए एक जगे आपको बैठना पड़ेगा Friends, क्या आप जानते हैं, एक ऐसा meditation टाइप है, एक ऐसी टेकनीक है जिसे आप कभी भी कर सकते हैं और in fact पूरे दिन कर सकते हैं जी हाँ, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे mindfulness एक ऐसी meditation टेकनीक जिसे आपको किसी specific time में करने की ज़राती है in fact आप किसी भी काम को करते समय, mindfulness meditation कर सकते हैं तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या होता है mindfulness, इसके benefits क्या है और mindfulness किस तरह से क्या जाए एक चोटा सा session भी करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं क्या है mindfulness प्रिंट्स, mindfulness जैसे बताया है मैंने कि एक English term है, काफी popular हो गया है लेकिन अगर हम इसके इतिहास की बात करें, तो जो हमारे गौतब बुद्धा है उनका जो meditation form है, विपश्णा, ये उसी का एक simple version कह सकते हैं वैसे तो एक meditation form है, लेकिन psychology में हम इसको एक therapy के form में भी use करते हैं अगर हम इस term mindfulness के exact meaning को अर्थ को समझने की कोशिश करें तो इसका मतब होता है being focused on the now, अपने मन को वर्तमान में बनाए रखना अब ये सुनने में काफी असान सा लगता है कि मन तो हमारा वर्तमान में ही रहता है भाई, इसमें क्या परिशानी है और ये क्या form हुआ, लेकिन friends, आप अगर notice करें अपने मन को तो इस जादे तर बार वर्तमान में नहीं रहता है या तो past के कुछ चीजों में कुछ जो memories होती है उनमें उलजा रहता है या future worries में wondering here and there, सोचते रहते हैं हमकी future में क्या होगा, हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे तो आप अगर बहुती keenly observe करेंगे तो आपको honestly समझ में भी आएगा कि ये बिल्कुल सच है कि आपका दिमाग जादे तर past और future में रहता है एक time machine में गूमता रहता है, या तो आप पीछे या फिर future में लेकिन अपने मन को present में रखना, अपने आपको वर्दमान पर जो आपका अभी का present moment है उस पे focus रखना, it is mindfulness आपका मन हमेशा present में रहे वर्दमान में आप जो कुछ कर रहे हैं, जो कुछ सोच रहे हैं जो कुछ भी आपकी activities हैं, उन सब पे आप focused है तो इस तरह से mindfulness हमारी मन को, हमारी खुद के मन को समझने में हमको help करता है और यह हमें वर्दमान से जोड़े रखता है जब भी हम कोई काम कर रहे हैं, कोई activity कर रहे हैं, जो भी present हमारी activity है अगर हम उस पे focused नहीं है हमारी जो energy है, वो इधर-उधर भटक रही है हमारी thoughts इधर- US तो बटक रहे हैं तो क्या होगा? जो आप you present moment ने काम कर रहे हैं, आप उसको ठीक से नहीं कर सकते हम गहते भी नहीं अक्सर कि ध्यान कहा है तुमारा कितनी गलतियां हो रही है देख के करो समझ के करो ध्यान से करो तो चुब कुछ भी आप काम कर रहे हैं कि आप उस पर फुली फोकस्ट है आप उसके बारे में पूरीता से अवेर है देख भी आप उस चीज़ को ठीक से कर सकते हैं जब भी आप माइंटफुल होकर कोई भी आक्टिविटी करते हैं तो आप उस पर पूरा फोकस्ट होते हैं आपको उस चीज़ की पूरी अवेरनेस होती है आप उस प्रेजन्ट मॉमेंट को इंजोई करते हैं उसको जीते हैं, उस लमहे में होते हैं, जो लमहा present में है, जो present activity आप कर रहे हैं, वो कुछ भी हो सकता है, वो पढ़ाई हो सकती है, वो काम हो सकता है, वो gardening हो सकती है, वो खाना हो सकता है, वो नहाना भी हो सकता है, So in this way, simply अगर हम कहें, तो mindfulness क्या है? Awareness of the present moment, आपके वर्थमान की जानकारी, आपके वर्थमान में जुड़े रहने की अवस्था, आपके वर्थमान में जो कुछ भी हो रहा है आपके अंदर, या जो कुछ भी काम आप कर रहे हैं, उसके बारे में आपकी पूरी awareness और देखना जी में, ये काफी simple लगता है, लेकिन इतना असान नहीं है, क्योंकि जैसे हमने बात की, आप खुद भी notice करेंगे, कि वर्थमान में बहुत कब लोग जीते हैं, जादे तर लोग या तो past में फंसे रहते हैं, या पर future के बारे में सोचते रहते हैं, और हमारे जित और नतीजन ये होता है कि वो जो काम कर रहे होते हैं, उसको वो अच्छे से नहीं कर पा रहे होते हैं, कई मर्दों लोग खाना खाते हैं लेकिन, उन्हें पता ही ने चलता हैं, और वो घर आ गए, तो mindfulness को अगर हम ठीक से समझे हैं, तो हमको एक और तब समझ ले चाहे हैं, वो है mindlessness अभी जो हमने example लिया वो है mindlessness का यानि कि autopilot mode maximum लोगों की परिशानी ही होती है कि वो अपने mind को autopilot mode पर डाल देता है यानि कि उनका mind होता है वो अपने आप चल रहा होता है उस पर उनका कोई control नहीं होता उनके thoughts पर उनका कोई control नहीं होता आप खुद feel करते हैं कि आपके सोचने पर आपका control नहीं है यह काफी dangerous हो सकता है तो mindlessness में व्यक्ति को पता ही नहीं होता है कि उसके साथ हो क्या रहा है वो कुछ भी activity करता है लेकिन वो कहीं और खोया होता है और mindlessness की वज़े से ही लोग अपने काम को focus ही नहीं कर पाते है तो अच्छे से कैसे करेंगे तो इसलिए हमको यह समझना चाहिए कि आपको अपने mind का pilot खुद बनना है या उसको auto-pilot mode पे डाल देना है देखे फ्रेंट्स जो कुछ भी हमारे साथ होता है या जब भी होगा in future भी वो हमारे खुद के करने से होगा auto-pilot mode पे रहने से आपकी life अपने आप अच्छी नहीं होगी वो वैसी रहेगी जैसी है in fact और खराब हो सकती है और इसी लिए अपने mind का control आपको खुद के हाथ में लेना पड़ेगा तो अपने आपको auto-pilot mode से हटाके यानि कि mindlessness से हटाके mindfulness पे लाना पड़ेगा तो क्या करना है simply आपको अपने आपको अपना in charge बनाना है आपको यह देखना है कि आप present moment में क्या कर रहे है तो अपने उस लंभे को उस present जो समय है आपका वर्थमान जो समय है उसमें आप जो कुछ भी कर रहे है बस उसकी आपको awareness होनी चाहिए तो यह आपको अपने आपको समझने में मदद करता है आप क्या कर रहे है अगर आप कुछ गल्टी कर रहे है ये भी आपको पता स्लिजाती है आप कोई बेकार काम कर रहे है ये भी आपको पता सिल जाता है आपको अभी क्या करना चाहिए ये भी आपको पता सिल जाता है तो इस तरह से mindfulness आपके लिए एक present moment की awareness डिवलप करता है आप समझ पाते हैं कि आपके साथ अभी हो क्या रहा है and in fact इसी दिए कहते हैं कि इस technique को हमको कोई specific जगे पर बैठ कर और एक particular time के लिए करने की ज़रूत नहीं है इसको आप पूरे दिन कर सकते हैं in fact हर दिन कर सकते हैं और हर activity के साथ आपको करना चाहिए लेकिन क्योंकि हमारी आदत नहीं है हमारे मन की आदत नहीं है कि हम present में रहें इसलिए आपको इसकी practice करने के लिए कुछ समय निकालना पड़ेगा आपको इसे अपनी आदत में शुमार करना पड़ेगा अपनी आदत बनानी होगी कि आप देखें कि आप present में क्या कर रहे हैं अभी आपके साथ क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए तो जैसे ही आपकी awareness डेवलप होती है आप mindful होते हैं आपका control आपके पास आजाता है बस हो गया meditation और इसलिए mindfulness को हम किसी time bound activity में नहीं बांते हम हर activity को mindful बना सकते हैं mindfulness हमारी एक आदत बननी चाहिए कि हम जो कुछ में काम करें हम उसमें पूरी तरह से absorb होके करें उसकी पूरी awareness के साथ करें पूरे focus के साथ करें तो अगर हम बात करें इसके benefit की तो यही इसका सबसे बड़ा benefit है friends अगर आप mindfulness के practice करते हैं तो एक तो उसका immediate effect परता है आपको आप जो कुछ भी काम से शरुआत करें आपको तुरंद पता चलेगा कि आपने उस पूरे moment को भरपूर awareness के साथ में किया है और यही इसका benefit है क्योंकि जब भी आप कोई भी activity mindfulness के साथ करते हैं तो आपकी performance enhance होती है आपने उस activity में आपने आपको पूरी तरह से डुबो दिया आपको उसकी पूरी awareness है तो आप उसको पूरे ध्यान से करेंगे तो होगा क्या आपकी गलतियां कम होंगी तो आपकी performance increase हो जाएगी दूसरा mindfulness आपके time को save करता है क्योंकि जब आप mindful होके काम करते हैं आप distracted नहीं होते हैं आप वो जो भी activity कर रहा है present moment में उसे पूरी तरह से absorb होता है पूरी तरह से focused होता है पूरी awareness के साथ करते है तो आप देखेंगे कि आपकी performance speedly होने रग गई है आप time save करेंगे आप पहले जो काम एक घंटे में करते थे आपको लगेगा कि आपको बहुत कम समय लगता है क्योंकि जब भी आपका focus increase हो जाता है तो आपकी जो काम करने की speed होती है वो बढ़ जाती है तो यह आपके speed को बढ़ाता है इस तरह से आपके time को save करता है और दूसरी वाद जब भी आप mindfulness से काम करते हैं तो आप past और future में नहीं होते हैं आप present में होते हैं यह भी आपकी time को save करता है क्योंकि जादे तरह लोग क्या होता है जब भी कोई काम करने बैठते हैं तो खोए हुए होता है आदे समय past में आदे समय future में तो वो जो present का काम होता है वो delay हो जाता है time बहुत kill हो जाता है overthinking में या उन चीजों के बारे में सोचने में जो कभी पहले हो चुकी है या कभी बाद में होगी और उस चकर में वो अपना पूरा समय बरबाद कर देते हैं तो जो काम थोड़े से दिर में हो सकता था उसके लिए वो बहुत जादे समय रखता है और इसलिए time management के साथ में mindfulness सिखाया जाता है समझाया जाता है क्योंकि हमारे पास में limited time होता है हमको एक तैस हमें में एक काम को पूरा करना होता है और सही तरीके से पूरा करना होता है हमारे पास में बहुत जादे गलतियां करने की गुझायश नहीं होते है कि हम end number of time उसको repeat करते रहे तो अगर आप time management को follow करते है तो आपके लिए mindfulness बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपके समय को बचाने में आपको mindfulness help करता है और थर्ड important benefit is कि mindfulness आपकी anxiety, worry, tension आपकी overthinking की आदत, आपके fears ये सब से आपको overcome करने में help करता है and one more important benefit है कि अगर आप जब mindfulness को अपनी आदत बना लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जो brain की power है वो बहुत बूस्ट हो जाती है आपका focus level increase हो जाता है आप एक extended level of consciousness को feel करेंगे और ये आप खुद अपने अंदर फर्क महसूस करेंगे कि बहुत सारी ऐसे चीज़ें थी जिनके बारे में आप पहले सोच या समझ ही नहीं पाते थे आपको काम करड़ाते थे और आपको पता ही नहीं चलता था कि उसमें क्या details है उसमें क्या कुछ special है आपने कभी notice ही नहीं किया तो जब आप mindfulness से काम करेंगे आप देखेंगे कि आपकी consciousness का extended form develop हो गया है आप बहुत सारी details को notice कर पाएंगे अपने चारों तरफ बहुत सारी ऐसी sensations होंगी ऐसी beauty होंगी जिनको आप पहले एक नोर करते थे आपका ध्यान ही उन पर नहीं जाता था क्योंकि आप तो कहीं और होते थे न तो आप जब mindfulness से काम करेंगे तो आपको उन चीजों के बारे में awareness develop होती है and another important benefit is कि जब आप mindfulness को practice करना सीख जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपकी energy level बढ़ गया है आपकी mental energy boost होती है कैसे वो energy जो आप पहले waste कर रहे थे इधर उधर जो आपकी distraction में जा रही थी जब वो आप save करते हैं तो आपको अपना energy level बढ़ता हुआ महसूस होता है क्योंकि आप आपने past और future की जो खिड़की दरवाजे थे बढ़ कर दें तो आप present moment में है हाला कि यह देखने में सुनने में काफी असान लगता है रिकीन क्या यह अतना असान है नहीं यह हमारे मन के लिए काफी मुश्किर होता है कि हम किसी एक चीज़ पर एक काम पर उसको काफी रंबे समय तक focus रख पाए तो अगर हम यह चाहते हैं कि हमारी एक आदत में शुमार हो हम mindful होकर हर काम करें तो हमें इसकी practice करने ही पड़ेगी हमको अपनी एक आदत बनाना पड़ेगा अपने मन को स्थिर बनाने के लिए अपने mind को focused रखने के लिए present moment में तो mindfulness को शुरुआत करने से पहले आपको अपने मन को एक चीज़ बतानी है कि आपको अपने आपका अपने वर्थमान का द्रिष्टा बना है आपको एकदम शान्थ होके अपने आपको observe करना अपने आपको focus करना अपनी awareness अपने present moment पर fix करना सीखना है सिर्फ एक द्रिष्टा की जैसे आपके साथ क्या हो रहा है आपको मान में कैसा feel कर रहे हैं आपको किस तरह के thoughts आ रहे हैं इन सब को आपको सिर्फ notice करना है तो जैसे कि हमने बात कि mindfulness के लिए हमें वैसे तो कोई समय तैय करने की जरुत नहीं है कुछ जगे तैय करने की जरुत नहीं है हम कभी भी किसी भी activity के time पर कर सकते हैं पर क्योंकि अभी हम इसको सीख रहे हैं हम अपनी इसको आदत बनाना चाहते हैं तो इसको हमको learn करना पड़ेगा तो शुरुवात में हमको एक थोड़ा सा फॉर्मल तरीके से करना पड़ेगा और फिर आप उसको हर activity के साथ भी कर सकते हैं तो सबसे पहले किसी भी आरामदायक और शांत जगह पर जहां भी आप comfortably बैठ सकें 10, 15, 20 मिनट आप एक जगह जमीन पर आसा लगा के बैठ जाएं कोशिश करें कि कोई distraction नहीं हो क्योंकि यह आपको शुरुवात में काफी मुश्किल लगने वाला है तो distractors होंगे तो यह आप focus थोड़ा सा नहीं अच्छे से कर पाएंगे तो सबसे पहले आसन बिच्छा कर पारती जमा कर एक अराम दायक मुद्रा में जमीन पर बैठ जाएंगे उसके बाद अपने आपको शरीर को धीला छोड़ दें अपने आखें बंद कर लें अपने हाथों को अपनी body muscles को पूरी तरह से रिलाक्स कर दें body को एक दम धीला छोड़ दें अपने मन को शान्त करने की कुशिश करें अपने आप concentrate करें अपने अंदर अपने आपको महसूस करना शरू करें और mindfulness में आपको कोई special types of breathing करने की ज़र होती है आप normal breathing करते रहें आराम से जैसे आप normally inhale करते हैं, exhale करते हैं वैसे करिए, लंबी सांस लेने की ज़रूती हैं, गहरी सांस लेने की ज़रूती हैं जो आपका normal breathing process है, बस वैसे ही करते रहें बस अपने आपको शान्त करिए अपने शरीक उढ़ीला छोड़ दीजिए अपने आखें बन करके अपने आप पर focus करिए और अपने इस breathing process पर focus करिए इसको deliberately कुछ भी करने की ज़रूती है जो अपने आप हो रहा है, बिलकुल उसको अपने आप होने दीजिए तो just close your eyes, relax your body and एकदम calm होके, शांत चित होके अपने आप अपने अंदर focus करते होए अपने सांसों के अंदर और बाहर जाने की प्रक्रिया अपने सांस के अंदर लेने की और अपने सांस को बाहर छोड़ने की जो प्रक्रिया है उस पर पूरी तरह से awareness develop करिए focus on your breathing process, inhale, exhale आप जैसे अंदर लेने सांस, आपको जो भी feel हो रहा है आप जब बाहर उसको छोड़ता है, आपको किस तरह से feel होता है आप इसको थोड़े देर के लिए सिर्फ अपने इस breathing process पर focus करिए आपके अंदर जो कुछ भी आप sensation, आपकी feelings, आपके thoughts इन सबको आप महसूस कर पा रहे हैं और अगर आपको लगता है कि आपको कोई thought विचरित कर रहा है आप इधर उधर जा रहे हैं तो again focus on your inhale and exhale process अपने फिर से सांस के अंदर आने की और बाहर जाने की प्रक्रिया पर focus करें ध्यान रहे हैं कि इसको बदरने की बिलकुर कोशिश नहीं करनी है कोई efforts नहीं करने है जो जैसा है बस उसको आपको observe करना है आपको उस वत्मान में उस present moment में रहना है बिना जज़ किये कि वो अच्छा है या बुरा है आप सिर्फ उसको द्रिश्टा बनकर observe कर रहे है आपको अपने present moment की present state की awareness है आप अपने बद्मान की जो स्थिती है शारेरेक और मन स्थिती उसको महसूस कर पा रहे है इसके माद अब अपने दिमाग में जो विचार है उनको observe करिए आपके मन में किस तरह के विचार आ रहे है आप अपने शरीर में होने वाले समवेदनाओं को क्या body sensations आप feel कर रहे हैं उनको observe करिए पूरी तरह से अपने शरीर, अपने मन पर अपना ध्यान केंद्रित करिए तो जब आप इस तरह से mindfulness को practice करेंगे न आपको ये skill develop हो जाएगा आपको अपने present moment में रहना आने लगेगा और आपका जो मन का भटकाव है past और future के side में जो आपका जाते हैं thoughts उनको आप control कर पाएगे तो इससे फाइदा ही होगा कि आपकी हर moment में जो आपकी awareness है जो आपका focus level होगा वो increase होगा और धीरे धीरे आप एक बहुत बड़ा फर्क महसूस करेंगे कि आप हर काम को पूरी focused के साथ full awareness के साथ करने लगे हैं आप उस present moment में रहने लगे हैं एक वरतमान में जीने की आपकी आदत बनने लगी है so in this way mindfulness से आप अपने mind को पूरी तरह से अपने control में ले देंगे और आपको फिर autopilot की सिरुत नहीं पड़ेगी I hope आपको यह information valuable लगयोगी अगर आपके कुछ सवाल है meditation से related या आप अपने experience शेयर करना चाहते हैं तो आप मुझे comment कर सकते हैं आज के video में इतना है नेक्स ताम फिर एक इंट्रस्टिंग की साथ नहीं मिलते हैं ति देन गुद्बाई थांक्स पूरी ताइम और कीप वाचिंग